सावन के महीने में भगवान गनेश के बारा नामों का उच्चारन करना बेहद ही फल्दाई और लाबदायक बताय गया है सावन के महीने में सुक्ल पक्स की चतुर्ती को आने वाली गनेश चतुर्ती के दिन यदि भगवान गनेश की पूजा पाड़ की जाए और साथ ही उनके बारा नामों का उच्चारण किया जाए तो व्यक्ति के रुके हुए अभी कारिये पूरे हो जाते हैं और उसे हर काम में सफलता प्राप्त होती है भगवान गनेश विध्या, बुद्धी, विध्धी, सिद्धी और नवनिदी के दाता हैं जो व्यक्ति को ब बारा नामों का उच्चारण करने मातर से आपके सभी काम पूरे हो जाएंगे भगवान गनेश के बारा नामों को लेकर क्या कहते हैं हरद्वार के विध्वान जोतिशी, पंडिश स्रिदर सास्त्री सुनिए गनेश चतुर्थी जैसा की स्रावन मास में आ रही है वैसी प् पर्थम पूजा गनेश जी की होती है वे विध्या और बुध्धी के दाता भी है और गनेश जी महराज जी की घृपा किस परकार से हमारे उपर बनी रहे तो उसका हम क्या उपाई कर सकते हैं तो जैसा की स्रावन मास की जो चतुर्थी है गनेश चतुर्थी है उसका तो व बोलना चाहता हूं तो इन बारा नामों का बहुत ही बड़ा महत्व है और उससे गनेशी महराजी कृपा बनी रहती है वो नाम क्या है गनेशी के सुमुखस्चे इक दंतस्चे कफी लोग जी करनक है लंबो द्रस्चे विक्टो विघ्रनासो विनाएक है दुम्र के दो गना दक्षो भाल्चंद रोग जानने द्वासीताने नामानी यह प्रटेच्चन यादभी विद्यारंबेई वाहे चे प्रवेशे निर्ग में दता संग्रामे संक्टे चाईवे विघ्नस्तस न जायते वकरतुंडबहां का है कोटी सूर्य समप्रवे निर्विघ्रम कुरु मे देव है सर्वकार ये इसु सर्वदा इन नामों का यदि हम उच्चारण करते हैं तो हर एक कारिया में सफलता मिलती है बदा ना संग्रामे संक्टे जिवे तो संग्राम में संक्ट में और कोई भी कारी हमारा रुका हुआ है गनेश जी महराज किरपा से वो बन जाता है और झाल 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 झाल